से अनुरोध है कि आने वाले यात्रियों को पहले उतरने दें। धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, welcome to virtual Banjara. मेरा नाम है आशीष वाधवानी और आज हम बात करेंगे Jaipur Metro से जुड़े कुछ रोचक तथ्यों के बारे में। जब Jaipur शहर में मेट्रो का काम शुरू हुआ तब लोगों के दिलों में कई तरह की आशंकाएं थीं। कुछ लोगों को लगता था जब खुदाई का काम शुरू होगा, बड़े पैमाने पर निर्माण कार्य चलेगा तो इस शहर का खूबसूरत चेहरा बिगड़ने लगेगा, की संस्कृति और विरासत नष्ट होने लगेगी। मगर मज़ेदार बात तो ये है, हुआ बिल्कुल इसका उल्टा। जब खुदाई का काम शुरू हुआ तो ज़मीन के नीचे दबी एक खूबसूरत बावड़ी लोगों की नज़र के सामने आई, जिसकी बारे में लोग भूल चुके थे और जिसे कभी किसी ने देखा नहीं था। जब बड़ी चौपड़ की सतह पर खुदाई की गई तब ऐसी खूबसूरत बावड़ी के अवशेष नजर आए जो कि डेढ़ सौ बरस ज़मीन के नीचे दबे थे। खुदाई के अगले दौर में और भी पुरानी सतह का पता चला जो कि पहले की सतह से तकरीबन 100 साल पुरानी थी। इसमें संगे मरमर से बने गौमुख बने थे जिसमें से पानी निकलता था। इन गौमुखों को सावधानी से निकालकर Jaipur के अल्बर्ट हॉल संग्रहालय में रखा गया है और Jaipur Metro ने इस बात का बेड़ा उठाया है कि ज़मीन के नीचे दबी इस खूबसूरत विरासत को वो Jaipur के नागरिकों को लौटा सके। भूमिगत मेट्रो स्टेशन के निर्माण पूरा होने के बाद इन बावड़ियों को पुनर्स्थापित इनके मूल रूप में उसी जगह पर किया जा सकेगा। भारत में पहली बार ऐसा होगा कि किसी मेट्रो स्टेशन पर संग्रहालय बनवाया जाएगा। Jaipur के छोटी चौपड़ मेट्रो स्टेशन पर यह संग्रहालय बनाए जाने की बात की जा रही है। Jaipur metro project start हुआ था 13 November 2010 में और Chandpole से Mansarovar 3 June 2015 को पूरा हुआ, जिस फेज को 1A बोला जाता है और Jaipur Chandpole टू बड़ी चौपड़ बनकर अभी हाल ही में तैयार हुआ है और इसका उद्घाटन किया गया 23 September 2020। तो दोस्तों, आइए अब इस पूरी जानकारी को जानने के बाद चलते हैं इस आधुनिक Jaipur के आधुनिक मेट्रो को देखने और अनुभव करने के लिए। Jaipur के मुख्य पर्यटक स्थल और Jaipur का दिल कहे जाने वाले हवा महल के पास ही है बड़ी चौपड़ रेलवे स्टेशन। इस बड़ी चौपड़ के चारों ओर बने हैं मेट्रो के चार एंट्री एंड एग्जिट्स। तो आइए चलते हैं मेट्रो स्टेशन के अंदर।
कोविड की स्थिति को ध्यान में रखते हुए सबसे पहले आपको सैनिटाइज किया जाता है और टेम्परेचर लिया जाता है। इसके बाद हम नीचे की ओर जाते हैं, जहां से आधुनिक Jaipur के मेट्रो स्टेशन की झलक देखने को मिलती है। यह है Badi Chaupar metro station Jaipur ticket counter, जहां से मैंने बड़ी चौपड़ टू सिंधी कैंप का टिकट लिया है, जिसका शुल्क सिर्फ बारह रुपये है। इस रूट पर हमें अंडरग्राउंड मेट्रो का अनुभव करने मिलेगा। लीजिए, हम पहुंच गए हैं सिंधी कैंप मेट्रो स्टेशन पर। अब मैं आपको कुछ बुनियादी जानकारी दूंगा जो कि आपको मेट्रो में सफ़र करने के लिए लाभकारी होगा। और Jaipur Metro अभी नई नई आई है और जो भी लोग दिल्ली मेट्रो या मेट्रो में कभी सफ़र नहीं किया है उनके लिए बता दूं, जब भी आप मेट्रो में सफ़र करते हैं तो मेट्रो टिकट लेते वक्त मेट्रो काउंटर से पूछिए कि आपको कौन सी लाइन पकड़नी है, क्योंकि जिस भी रूट पर आपको जाना है उस रूट में मेट्रो किस लाइन पर आएगी आपको उसी लाइन पर जाना होगा, ताकि आप सही मेट्रो में बैठ सकें, वरना आप गलत मेट्रो में गलत रूट पर जा सकते हैं। दोस्तों, अब मैं जा रहा हूँ सिंधी कैंप से फिर से बड़ी चौपड़ की तरफ। मैंने टिकट ले लिया है। अब मैं उस लाइन से नहीं जाऊंगा जिस लाइन से मैं आया था। अब मैंने लाइन चेंज की है और यही चीज़ आपको भी ध्यान रखनी है। कई लोग इस लाइन को लेकर के ही बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हैं, तो यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं रखना है और आपको टिकट लेके यह पूछ लेना है कि आपको किस लाइन से कहाँ के लिए जाना है।
Jaipur में मेट्रो का चलन अभी इतना नहीं है, इसलिए आपको यहाँ पे रश नहीं दिख रहा है। पर दोस्तों, मेरा मानना है कि अगर आपको मेट्रो का शांतिपूर्ण तरीके से अनुभव लेना है तो Jaipur Metro से अच्छी जगह अभी फ़िलहाल कहीं नहीं है। तो दोस्तों लीजिए, फिर से हम पहुंच गए हैं बड़ी चौपड़ मेट्रो स्टेशन और देखिए ये कितना खूबसूरत और कितना साफ़ है, क्योंकि ये 23 सितंबर 2020 को ही अभी इसका उद्घाटन हुआ है, लेकिन रख रखाव के नज़रिए से यह बहुत ही शानदार है। तो आइए अब इस मेट्रो स्टेशन को थोड़ा और अच्छे से देखा जाए। किसी भी तरह के स्टेशंस पर बहुत से लोग आते जाते हैं और इसी के साथ सबसे महत्वपूर्ण जगह जो कि हमेशा हर किसी को काम आती है वो है वॉशरूम्स। तो आइए देखते हैं कि यहाँ के वॉशरूम्स में क्या सुविधा है और कितने अच्छे से रखरखाव से वहाँ पर सफाई रखी गई है। तो दोस्तों, मेरे अनुसार आधुनिक बनते मेरे शहर Jaipur की आधुनिक मेट्रो स्टेशन की मेरी यात्रा सुखद और शानदार रही है। अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अगर मेरी इस वीडियो को आप पसंद करते हैं तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब मेट्रो स्टेशन से बाहर निकलते वक्त देखिए बड़ी चौपड़ का एक शानदार नज़ारा। धन्यवाद।